हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, Indian Polity के आठवें लेक्चर में आपका स्वागत है। तो आज के लेक्चर में हम क्या क्या गौर करने वाले हैं पहले तो वो देखते हैं। देखो आज के लेक्चर में हम एक तो जो आर्टिकल हमारा थर्टी है, थर्टी वन सॉरी है, इसके अंदर पार्ट है कुछ ए बी और सी, इनको हम कवर करेंगे। और इसी के साथ हम आर्टिकल जो 32 जिसमें आपको पता है कि जो संवैधानिक उपचारों का अधिकार हमें दिया गया है और डिफरेंट टाइप की जो रीट वगैरह हैं उन रीट के बारे में हम यहाँ पे डिस्कशन वो करने वाले हैं। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम आर्टिकल थर्टी फर्स्ट को देखते हैं। देखो आर्टिकल थर्टी फर्स्ट के बारे में हम जैसे जानते हैं कि संपत्ति का अधिकार यह प्रोवाइड करवाता है जो कि बाद में कैंसिल या निरस्त कर दिया गया था। जो चौवालीसवां संविधान संशोधन हुआ था, कब हुआ था? 1978 में। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि 1978 में फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट हुआ था कॉन्स्टिट्यूशन में, और उसके दौरान जो राइट टू प्रॉपर्टी है, जो कि हमारा एक फंडामेंटल राइट था, उसको निरस्त कर दिया गया था। ठीक है, इसके बाद में इसमें तीन चीज़ें थी, thirty first A, thirty first B और थर्टी फर्स्ट सी। तो थर्टी फर्स्ट ए और बी है ना, इन्हें जो पहला संविधान संशोधन था, जो फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट था ना 1951 में हुआ था, उसके तहत ऐड किया गया था। और थर्टी वन सी है, इसको ऐड किया गया था ट्वेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट जो कि हुआ था 1971 में। तो ये मैंने आपको एक मोटा मोटा यहाँ पे ब्रीफ आइडिया है वो दे दिया है। हाँ, अब आगे चलते हैं। जो आर्टिकल 31 ए है ना, वो क्या कहता है उसके बारे में हम थोड़ा देख लेते हैं। 31 ए ये कहता है कि सरकार यदि सार्वजनिक उद्देश्य के लिए, यानी कोई पब्लिक सर्विस का कोई मोटो है गवर्नमेंट का, और उसके लिए कोई भी नागरिक की संपत्ति है या प्रॉपर्टी है उसको एक्वायर करती है, यानी ये मान लो कि लैंड एक्वायर करती है, तो उसके मौलिक अधिकार का उल्लंघन है, वो उसके मौलिक अधिकार का उल्लंघन नहीं माना जाएगा। क्यों? क्योंकि वो पब्लिक कार्य के लिए किया जा रहा है। तो ये आपको ध्यान में रखना है, यानी कि पब्लिक कार्य के लिए गवर्नमेंट किसी के फंडामेंटल राइट को वायलेट है वो कर सकती है, प्रॉपर्टी वगैरह को एक्वायर कर सकती है। ये तो है थर्टी वन ए। थर्टी वन बी क्या है वो हम देखते हैं। थर्टी वन बी कहती है कि सरकार यदि, आपको पता होगा शेड्यूल नाइन यानी कि जो अनुसूची नौ है ना, उसमें क्या सीन है। देखो अनुसूची नौ में पहले ये प्रावधान था कि इस अनुसूची नौ में अगर कोई भी टॉपिक को या कोई भी कानून को डाल दिया जाता ना, तो उस कानून पे जुडिशरी रिव्यू वगैरह नहीं कर सकती। मतलब इस कानून में लिख दिया कि एक आदमी की एज पचास साल मानी जाएगी, तो इसका मतलब हमारे उस चीज़ पे बाद में पुनर्रिव्यू नहीं हो सकता। यानी कि इसके शेड्यूल नाइन में जो भी कानून डाल दिया जाता था पहले, उसका जुडिशियल रिव्यू नहीं होता था। खैर बाद में शायद I think 1993 के बाद में गवर्नमेंट ने प्रावधान किया सुप्रीम कोर्ट ने कि भाई साहब आप ऐसा नहीं कर सकते, इस पर भी पुनः रिव्यू वगैरह हो सकता है। तो नाइनटीन शायद नाइन्टी थ्री से पहले इस पर जुडिशियल रिव्यू वगैरह नहीं हो सकता था। तो इसमें ये किया गया थर्टी वन बी में कि सरकार अगर कोई भी कानून को इसके अंदर डाल देगी थर्टी जो मतलब ये शेड्यूल नाइन जो कि हम बात करें थर्टी वन बी आर्टिकल के तहत आता है, तो इस पर बाद में न्यायपालिका है वो कोई पुनर्निरीक्षण वगैरह कुछ नहीं कर सकती। ठीक है, अब आता है इंपॉर्टेंट थर्टी वन सी। थर्टी one C क्या कहता है? थर्टी वन सी बहुत इंपॉर्टेंट है। थर्टी वन सी ये कहता है देखो कि यदि सरकार नीति निर्देशक तत्व यानी कि जो डीपीएसपी है ना, उनमें से किसी एक को लागू करती है और अगर लागू करने की जो प्रक्रिया है, इस प्रक्रिया में किसी भी मौलिक अधिकार का उल्लंघन हो रहा है तो वो उल्लंघन नहीं माना जाएगा। समझ में आया? यानी कि डीपीएसपी को लेकर अगर गवर्नमेंट अप्लाई कर रही है और इस प्रक्रिया में अगर कोई मौलिक फंडामेंटल राइट का उल्लंघन हो रहा है तो नीति निर्देशक तत्व ऊपर रहेंगे, फंडामेंटल राइट उनके नीचे रहेंगे। मतलब कि अगर फंडामेंटल राइट वॉयलेट हो रहे हैं तो उनको वॉयलेट नहीं माना जाएगा, ये यहाँ पे बात की गई है। और न्यायपालिका इसको रद्द भी नहीं कर सकती, ये बात की गई थी थर्टी वन सी में। हो गया आपको। अब देखो बात आती है, एक सेकंड पेज लेते हैं, नाइनटीन फिफ्टी वन की। 1951 में केस आता है, वो आता है मद्रास, यानी कि उस टाइम पे चेन्नई का नाम मद्रास था, तो मद्रास वर्सेज वर्सेज चंपकम केस, ये केस था। खैर आपको नाम याद नहीं रखना, बस एक मोटी मोटी समरी देखनी है। इस 1951 के केस में क्या सुप्रीम कोर्ट ने कहा? सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि यदि मौलिक अधिकार और राज्य के जो डीपीएसपी यानी कि नीति निर्देशक तत्व हैं उनके बीच में आपस में टक्कर हो रही है कोई बात को लेके, तो फंडामेंटल राइट है वो सर्वोपरि होंगे। ये तो कहा था 1951 के वर्डिक्ट में, ठीक है, यानी कि फंडामेंटल राइट सबसे ऊपर रहेंगे। लेकिन इसके बाद में 1980 में केस आया जिसका नाम था Minerva Minerva Mill versus union of मतलब यूनियन गवर्नमेंट। तो इस 1980 के केस में क्या कहा? 1980 के केस में सुप्रीम कोर्ट ने अपना जो 1951 का वर्डिक्ट था ना मद्रास वाले केस का, इसको चेंज कर दिया और इसमें यह कहा कि भाई साहब अगर सरकार जो आर्टिकल 39, ध्यान सुनना, 39 बी और 39 सी, एक बात पे फोकस ये करना आपको कि ये 39 की बात हो रही है यहाँ पे कि 39 बी और सी, जो कि आपको पता है कि डीपीएसपी में आते हैं, कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं। अगर 39 बी और 39 सी है, इसके तहत अगर कोई भी गाइडलाइन जारी करती है और उस प्रक्रिया में अगर फंडामेंटल राइट को वॉयलेट किया जा रहा है तो वो वॉयलेशन नहीं माना जाएगा। अब आपके दिमाग में आएगा कि भैया थर्टी नाइन बी और सी ऐसे क्या हैं। देखो थर्टी नाइन बी और सी ये कहते हैं कि राज्य है ना, मतलब स्टेट आप एक तरह से बोल सकते हो, वो पब्लिक कार्य के लिए किसी की प्रॉपर्टी वगैरह एक्वायर कर सकता है और पब्लिक कार्य के लिए कुछ भी ऐसा काम कर सकता है, तो उसमें इंडिविजुअल फंडामेंटल राइट को तवज्जो नहीं दी जाएगी। तो ये है, खैर इसको हम आगे डिस्कस भी करेंगे, बट ये आपको पता होना चाहिए कि भाई क्या क्या सीन है। थर्टी नाइन बी और थर्टी नाइन सी है वो फंडामेंटल राइट के भी ऊपर है। ये हो गया हमारा आर्टिकल 31। अब हम चलते हैं article 32 की तरफ। देखो 32 में क्या है, खैर 32 में वैसे बहुत सारे आ जाते हैं। article 32 ये कहता है कि भाई साहब अगर आपके कोई भी फंडामेंटल राइट का वायलेशन हो रहा है तो आप रिट जारी कर सकते हो। और ये जो पावर है ना फंडामेंटल राइट्स के लिए रिट की, ये वैसे तो सुप्रीम कोर्ट को दी गई है फाइनली, बट स्टेट में जो हाई कोर्ट है वो भी इसमें काम है वो करते हैं।
बट सुप्रीम कोर्ट को इसमें मैंडेटरी है। ये मान लो कि कोई आदमी का फंडामेंटल वायलेट हो रहा है, अगर वो स्टेट के हाई कोर्ट में जाता है तो हाई कोर्ट खैर उसे मना कर सकता है, खैर मना नहीं करेगा नॉर्मली तो वैसे किसी भी चीज़ के लिए, बट अगर गलती से मना कर भी दे तो वो सुप्रीम कोर्ट जाएगा और सुप्रीम कोर्ट उसे मना नहीं कर सकता। मतलब सुप्रीम कोर्ट ये नहीं कह सकता कि भाई हम आपकी रिट को स्वीकार नहीं कर रहे हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की मौलिक जिम्मेदारी है कि वो संविधान है उसके हर पार्ट की व्याख्या करे अच्छे से और उस हर पार्ट को सुरक्षित या कंजर्व करके रखे। तो इसीलिए सारा दामोदार सुप्रीम कोर्ट के ऊपर रखा गया है हमारे संविधान का। तो ये आपको चीज़ है वो पता होनी चाहिए। अब देखो इसमें कुछ रीट हैं article 32 में, कौन कौन सी रीट है वो हम एक बार यहाँ पे एक सेकंड देख लेते हैं। हाँ ये रीट है बंदी प्रत्यक्षीकरण, एक सेकंड, हाँ ये रही यहाँ पे। इसके बाद में आता है परमादेश या Mandamus, इसके बाद में आता है प्रतिषेध, इसके बाद में आता है उत्प्रेषण और फिर आता है अधिकार परीक्षा। इंग्लिश में अगर हम बात करें तो Habeas Corpus, फिर आता है Mandamus, Mandamus में परमादेश, प्रतिषेध का मतलब होता है Prohibition और उत्प्रेषण का मतलब है रिट ऑफ Certiorari और अधिकार परीक्षा का मतलब है Quo-Warranto. अभी एक एक करके हम रीट को कवर है वो करने वाले हैं कि भैया रीट का सीन है क्या क्या है। देखो बंदी प्रत्यक्षीकरण का मतलब क्या है, आपको एक सेकंड, हाँ बंदी प्रत्यक्षीकरण का मतलब ये है, एक तो ये चीज़ ध्यान रखनी है कि ये पब्लिक और प्राइवेट किसी भी इंस्टीट्यूट या किसी भी संस्था किसी के ऊपर भी लगाया जा सकता है बंदी प्रत्यक्षीकरण। इसका मतलब ये होता है कि आपने जिसको भी बंदी बना के रखा है या जिस भी इंसान को आपने रख रखा है ना अपने कैद में, उसको आप सामने सशरीर उपस्थित किया जाए कोर्ट के सामने। देखो नाम से पता चलता है बंदी प्रत्यक्षीकरण, मतलब कि बंदी, इन जो बंदी जिसको बंदी बनाया आपने उसको आप प्रत्यक्ष में पेश करो सामने जाके कि हाँ भाई साहब ये है वो आदमी, ये जो वगैरह है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। तो ये पावर सुप्रीम कोर्ट को दी गई है कि भैया आप सशरीर किसी को भी है वो को न्यायालय के सामने रख सकते हो। बट इसमें कुछ अपवाद ऐसे हैं कि ये मान लो कि किसी भी आदमी को अगर संदिग्धता के आरोप में अरेस्ट किया गया है जेल में, कोर्ट में, सॉरी मतलब जेल में, तो उसके लिए आप नहीं कह सकते कि भाई साहब आपने उसको भी प्रेजेंट करो, नहीं, वो उसके लिए ज़रूरी नहीं है। या फिर कोई आदमी जैसे जिसको सज़ा मिली हुई है जेल में और उसके लिए आप बोल दो कि रिट जारी की है कि इसको, तो वो नहीं है। मतलब जिनको सज़ा मिली हुई है उन लोगों के लिए नहीं है। आपने किसी का सडनली अपहरण कर लिया या फिर किसी अधिकारी ने किसी भी पर्सन को जेल में बंद कर रखा है, आप किसी कमरे में कैसे भी बंद कर दिया हो, मतलब कि उसको बाहर नहीं निकाला हो, तो उस कंडीशन में ऐसी रिट वगैरह जारी की जा सकती हैं। और ये निजी इंडियन की अगर हम बात करें प्राइवेट पर्सनस के अगेंस्ट भी लगाया जा सकता है। फिर आता है परमादेश। परमादेश का क्या सीन है? देखो परमादेश ये कहता है कि कोई भी पीड़ित व्यक्ति है, जिस मतलब जिस भी इंसान को प्रॉब्लम हो रही है, वो सरकारी अधिकारी को ये बोल सकता है कि भाई साहब आपका ये काम है आप करो, मतलब आदेश जारी किया जाता है एक तरीके से। देखो परम आदेश, ऐसे याद करो आप, परम प्लस आदेश, मतलब आदेश दिया जाता है कि आपका जो काम है ना अधिकारी का, वो काम आप कीजिए। जैसे कि किसी अधिकारी का कोई भी काम और वो काम नहीं कर रहा है तो उसको सुप्रीम कोर्ट है वो रिट जारी करती है परमादेश कि भाई साहब आपका काम ये है और आप इस काम को या अपने कर्तव्य को काम पालन करो, अदरवाइज हम आपको दंड या सज़ा देंगे। फिर आता है प्रतिषेध।
प्रतिषेध परमादेश का उल्टा है। प्रतिषेध का मतलब है कि सेध यानी कि मना किया जाता है, यानी कि परमादेश में क्या कहा जाता था कि भाई अधिकारी, भाई तेरा जो काम है वो काम को या तेरा जो कर्तव्य है इसका पालन कर। पर प्रतिषेध में क्या होता है, उसको काम के लिए मना किया जाता है कि हाँ हमें पता है कि आप भाई साहब आपका ये काम है, बट आपको ये काम नहीं करना है। क्यों? हो सकता है कि भाई उस आदमी की नीयत खराब हो, जो भी अधिकारी का काम करने वाला उसके इरादे सही नहीं हो, तो उस कंडीशन में उसको कोर्ट रिट जारी करती है कि भाई साहब प्रतिषेध या Prohibition कि आप इस काम को मत कीजिए, ये आपको ध्यान में रखनी है। और जो प्रतिषेध है ना, ये वैसे तो जो मतलब न्याय अधिकारी होते हैं ना, इनके अगेंस्ट से जारी है वो किया जाता है। जबकि जो यहाँ पे था ना ये Mandamus, ये नॉर्मली सिविल अधिकारी हैं, सिविल सर्वेंट है, उनके अगेंस्ट भी जारी किया जा सकता है, या फिर जो क्वासी जुडिशरी बॉडी है इनके अगेंस्ट भी नॉर्मली ये जारी है वो किया जाता है। दोनों में डिफरेंस मैंने आपको बता दिया। प्रतिषेध में काम करने के लिए मना किया जाता है कि आपका ये काम है, आप ये काम मत करो, क्योंकि उनके हो सकता है इरादे सही नहीं हो या फिर उसका कुछ गलत इफेक्ट हो सकता है। इसके बाद में आता है उत्प्रेषण। क्या है उत्प्रेषण, हम देखते हैं। उत्प्रेषण है, देखो सर्वोच्च न्यायालय है ना, ये उत्प्रेषण तब जारी करता है जब कोई मुकदमे में यानी कोई भी केस हो उसमें सुप्रीम कोर्ट का ऐसा लग रहा हो कि यार ये जो हाई कोर्ट वगैरह है ना, या जिस भी केस के अंदर था पहले ये, मतलब जिस भी न्यायालय के अंदर ये केस था वो सही डिसीजन नहीं करेगा। ये मान लो कि एग्जाम्पल लेते हैं जैसे सिर्फ कि मेरा केस है, मान लो कि हाँ ये मान लो कि यूपी हाई कोर्ट में मेरा केस चल रहा है मेरे के लिए, और मुझे ऐसा लग रहा है कि यूपी हाई कोर्ट के जो जज वगैरह हैं वो मतलब बायस्ड हैं, मेरे लिए सही डिसीजन नहीं ले पाएंगे, मतलब वो कहीं ना कहीं धांधलेबाजी कर सकते हैं। तो मैं एक्चुअली सुप्रीम कोर्ट जाके दायर करूँगा कि भाई साहब आप मेरे साथ ऐसे ऐसे मतलब धांधलेबाजी हो सकती है, मेरे को यहाँ न्याय मिलने की उम्मीद कम है, तो आप मेरा केस है वो कहीं और भेज दीजिए, या फिर आप मेरा केस है वो मतलब अपने पास मंगवा लीजिए। ये होता है उत्प्रेषण में। यानी कि मैंने आपको क्या कहा कि एक इसमें जो केस होता है ना वो एक न्यायालय से दूसरे न्यायालय में भेजा सकता है, या फिर एक स्टेट से, जैसे कि मेरा केस यूपी में चल रहा था तो मेरा केस हो सकता है कि सुप्रीम कोर्ट वो राजस्थान हाई कोर्ट में भेज दें कि भाई साहब आपकी सुनवाई वहाँ होगी, या फिर अपने पास भी मंगवा ले सुप्रीम कोर्ट में, तो वहाँ मेरी सुनवाई है वो हो सकती है। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि इसका मतलब क्या है। इसके बाद में आता है अधिकार प्रज्ञा या Quo-Warranto. देखो Quo-Warranto का सीधा मतलब ये है, ये ले लो एग्जाम्पल, जैसे कि मान लो कि मेरी जॉब लगी कहीं पे, किसी भी पोस्ट पे मेरा कोई जॉब लगी, और जो सीनियर अधिकारी था ना उसने धांधलेबाजी करके मेरी जॉब किसी दूसरे आदमी को दे दी, इससे मेरे को लॉस हो गया। तो उस कंडीशन में Quo-Warranto रिट जारी की जाती है कि भाई साहब अब ये जो जिस भी इंसान को जैसे दी गई है, ये मान लो कि मेरी जॉब थी और ये किसी बी पर्सन को जॉब दे दी गई धांधलेबाजी करके या गफलेबाजी कैसे भी, तो ये एक्चुअली बी अधिकारी के पास जाएगी कि भाई साहब आपने किस पावर के तहत ये सीट अडॉप्ट की है, एक्चुअली इसका रियल हकदार तो ये था। समझ में आया आपको? यानी कि कोई भी पदाधिकारी है वो किसी दूसरे पदा दूसरे पर्सन का पद अधिग्रहित कर लेता है तो उस कंडीशन में रिट जारी की जाती है कि भाई साहब आपने किस ऑर्डर से या किस मतलब कहाँ से आपको आदेश मिला कि आपने ये सीट है, ये अधिकार है, ये जो सीट आपने मतलब अपने अंडर है वो ली है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। अब इस केस में हो सकता है कि अगर मुआवजा दिया जा सकता हो मेरे को तो गवर्नमेंट मुआवजा दे सकती है, या फिर मुझे कोई दूसरा पद उसके इक्वल दे सकती है, या फिर किसी भी तरीके का जो और सोल्यूशन हो उचित वो मेरे को प्रोवाइड यहाँ पे किया जा सकता है। तो ये थे बेसिकली जो फंडामेंटल राइट के सारे इंपॉर्टेंट पार्ट्स जो हमने यहाँ पे कवर किए, सारी WRITS को हमने यहाँ पे कवर कर ली हैं। देखो आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो ताकि मुझे वीडियो बनाने का आगे मोटिवेशन मिल सके और फिर आगे जो वीडियो है उनको जल्दी कंटिन्यू किया जाएगा। तो फिलहाल के डिस्कशन में इतना ही आज। तो thank you, thank you very much for discussion.